ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। प्रोग्राम की शुरुआत में हमने एक सवाल पूछा था कि क्या अब रेस्मा के जरिए जो गिरफ्तारियां हो रही हैं उसी से क्या व्यवस्था बहाल होगी? इस सवाल के जवाब में जनता ने क्या कुछ कहा है? पिछहत्तर फीसदी कहते हैं कि हां और पच्चीस फीसदी कहते हैं कि नहीं। यानी कि जनता भी अब इस हड़ताल से त्रस्त हो चुकी है, परेशान हो चुकी है। उसको भी अब डॉक्टर्स के जो वादे हैं, दावे हैं या जो मांगे हैं उन पर भरोसा नहीं है और वो कहती है कि इनको गिरफ्तार होना चाहिए, उसी से अब व्यवस्थाएं बहाल होंगी। मनीष जी, जनाधार की बात करती है बीजेपी, कहते हैं कि हम जनता के साथ हैं, जनाधार का पक्ष रखते हैं। सर, जनाधार देख लीजिए, रेस्मा छोड़ दीजिए।
नहीं, इसीलिए बात हुई कि जो बातचीत सब कर ली गई, रास्ता रेस्मा का इख्तियार किया, गिरफ्तारियां रात से चालू करेंगे, तो जो ये सब step by proper thinking process के बाद में स्टेप लिया गया है, पूर्व निर्धारित विचार करके पूरी तरह से, और पूरी सरकार इस मुद्दे पर चिकित्सा विभाग के साथ खड़ी है। ये बात अलग है कि लोगों को लगता है कि डॉक्टर्स मजबूरी का फायदा उठा रहे हैं।
जी ठीक है मनीष जी, मनीष जी हमारे चैनल पर आप ये कह के जाइए, फर्स्ट इंडिया पर कह के जाइए कि जितनी भी गिरफ्तारियां अब होंगी, क्योंकि चिकित्सा मंत्री ने कहा कि अब किसी के खिलाफ कोई नरमी बरती नहीं जाएगी, तो सर कह के जाइए कि जितनी भी गिरफ्तारियां होंगी उनको वापस नहीं किया जाएगा।
अब वो तो फर्दर एक्शन को अपन नहीं बात कर सकते हैं, वो फैसला जिन लोगों द्वारा वो फैसला किया जाएगा वही बता सकते हैं।
क्यों सर, इस वक्त वो आपके लिए कल्प्रिट नहीं?
लेकिन मैं जो
सर बताइए ना, क्या वो कल्प्रिट नहीं है?
नहीं, बिल्कुल मैंने आपको कहा कि किसी व्यक्ति पर अगर गिरफ्तारी होती है, एफआईआर दर्ज होती है,
रेस्मा क्यों लगाई? और अगर रेस्मा के तहत गिरफ्तारी हो रही है तो उनको सजा दीजिए ना सर, ताकि आगे से कोई इसका मजाक ना बनाए, उनको ये लगे ही ना कि रेस्मा कोई फर्क ही नहीं पड़ता, गिरफ्तारी होंगी बहाल हो जाएंगे।
वो कल नहीं, अब वो जो प्रॉपर कंडीशन मैंने आपको कहा जो स्पेसिफिक पोजीशन पेशे की है, और नहीं मैंने सबने कहा है, हर आदमी कह रहे हैं कि ये मजबूरी का फायदा उठाया जा रहा है।
सर यही तो समस्या है कि सीधे सीधे नहीं बोल पाते हैं कोई और इसी का फायदा उठाते हैं। रचोया जी, क्या यही एक वजह नहीं है? अगर 2012 में रेस्मा पर गिरफ्तार होने के बाद अगर उनको बहाल नहीं किया जाता तो शायद इस बार रेस्मा का डर नजर आता।
देखिए सर, डेमोक्रेसी का हालत ये हो गई कि आप ट्रेन जो है रोक दीजिए, रेल पटरियां उतार दीजिए, मुकदमे पुलिस बेचारी मुकदमे दर्ज करती है, गिरफ्तार करती है, और ये नेता लोग सारे केस वापस ले लेते हैं। रेस्मा का आज तक कोई केस किसी पार्टी के हो,
सर आप पुलिस का दर्द बता रहे हैं।
दर्द ये है कि हम करें क्या, नेताओं की सुने तो हम मरें, क्योंकि इनका जो है जैसे इमरजेंसी लगी बाद में शाह कमीशन आ गया और पुलिस वाले जो है शाह कमीशन के सामने मुलजिम के बतौर खड़े रहे। आज बीजेपी है, कल कांग्रेस आएगी। एक्चुअली की पॉलिटिशियंस को देश के प्रति, आम आदमी के प्रति वफादारी दिखानी पड़ेगी।
जी।
इसलिए जो है ट्रेनों का उखाड़ना और जो है ये सारी जो देशद्रोह की कार्रवाइयाँ हैं, इनको देशद्रोही मानना पड़ेगा। डॉक्टरों ने यदि गलत की है तो इसको देशद्रोही मान करके आप एक्शन लीजिए ना, इंडियन पैनल कोड के अंदर लीजिए, रेस्मा के अंदर क्या लोगे? इंडियन पैनल कोड ताज़ीरात हिंद बिल्कुल बोलता है कि देशद्रोह करोगे, सरकारी ड्यूटी नहीं दोगे तो आपको गिरफ्तार किए।
जी।
आईपीसी में तो आप कार्रवाई नहीं कर रहे।
ठीक है, मनीष गोधा जी, फाइनल कमेंट मैं आपसे चाहूंगा, क्या वाकई में आपको भी लगता है कि अगर रेस्मा के तहत गिरफ्तारी हो तो थोड़ा सा डर इनके अंदर नजर आए, और क्या आपको ये कहीं से भी चांस नजर आ रहे हैं कि अगर जिनकी गिरफ्तारी हुई उनको छोड़ा नहीं जाएगा, सजा दी जाएगी, ये कहीं से भी आपको लग रहा है?
नहीं नहीं नहीं, कोई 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 सजा नहीं होने वाली है। रेस्मा के तहत गिरफ्तार हो भी गए तो वही जैसा जैसा अब तक होता है वैसा सब कुछ होता रहेगा। मैंने कहा ना कि रेस्मा को आपने एक खिलौना बना दिया और उसी वजह से रेस्मा का कोई डर नहीं होता और उसी का नाजायज़ फ़ायदा।
और उसी का नाजायज फायदा उठता है।
देखिए, डॉक्टर्स के साथ दो बहुत अच्छी चीज़ें हैं। डॉक्टर्स ये जानते हैं कि हमारे बिना काम नहीं चल सकता।
जी
आप रेजिडेंट डॉक्टर्स की हड़ताल हम यहाँ देखते हैं एसएमएस में, रेजिडेंट डॉक्टर्स ये बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि हम यदि वॉकआउट कर जाएं, बाहर निकल जाएं अस्पताल से, तो पूरा अस्पताल ठप हो जाएगा। कारण क्या है कि हम बड़े डॉक्टर्स पर तो उनकी लॉबी के आगे इतने ज़्यादा नतमस्तक है कि वो कुछ भी करें हम कुछ नहीं कह सकते।
जी।
तो रेजिडेंट डॉक्टर्स जानते हैं कि हमारे बिना काम चलता नहीं है। बाकी सारे डॉक्टर्स भी ये जानते हैं कि सरकार हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती।
ठीक है सर, तो जरा बताइए क्या अब गिरफ्तारियां होनी चाहिए, क्योंकि शाम दाम दंड भेद सब तो चिकित्सा मंत्री लगा चुके हैं, मान नहीं रहे हैं।
देखिए, आप, आप जिसको कल्प्रिट बता रहे हैं, आप सिर्फ उसको पकड़ करके पूछताछ करके सच सामने ले आइए, मुझे लगता है उससे सारा काम हो जाएगा।
और क्या फोन के पीछे की आवाज को भी पकड़ना चाहिए?
बिल्कुल बिल्कुल निश्चित रूप से सारी चीज़ें तभी सामने आ जाएंगी और उससे सारी चीज़ें सॉल्व भी हो जाएंगी।
जी,
आपको कोई ज़रूरत नहीं कि आप सारे डॉक्टर्स को पकड़े। और जैसा रछोया साहब ने शुरुआत में कहा था, रेस्मा आखिरी चीज़ है, सबसे पहले आप डिपार्टमेंटल कार्रवाई कीजिए, वो पुख्ता कार्रवाई होती है, आप उससे बैक नहीं हो सकते।
एक्शन कीजिए। जी
रेस्मा से आप हो सकते हैं, आप मुकदमे वापस ले सकते हैं, लेकिन एक बार यदि आपने डिपार्टमेंटल कार्रवाई कर दी, अगले की एसीआर में जाती है वो चीज़, आप उससे बैक नहीं कर सकते।
जी
तो आप वहां पर जाइए, पुख्ता कदम वो होता है, तो वो आप करना नहीं चाहते, सिर्फ करते हुए दिखाना चाहते।
ठीक है, ठीक है। बुधवाली जी, फाइनल कमेंट मैं आपसे चाहूंगा, क्या वाकई में आपको लगता है कि ये सरकार की एक नरमी है जिसका नाजायज फायदा डॉक्टर्स ने उठा लिया, या सरकार की एक फेल्योर है जो इस पूरे मामले को समझ ही नहीं पाई कि ये कहां तक जाएगा?
देखिए, बिल्कुल तीन महीने से डॉक्टरों की वार्ता के लिए बार बार इनमें जो भी वार्ता हुई और डॉक्टरों ने ये कहा कि हमें माननीय मंत्री महोदय पे विश्वास नहीं, इससे बिल्कुल झलकता था कि सरकार की विफलता के कारण से ही इनमें जो ब्रेकिंग आई, जो गैप हुआ, वो एक सरकार की विफलता दर्शाता है, जिसमें कहीं ना कहीं कमी डॉक्टरों की रही हो या सरकार की रही हो।
जी जी
लेकिन अभी भी समय है, अगर सरकार आप जो भी कार्रवाई करें लेकिन फिर भी समझौता होना होगा। इस कार्रवाई में सरकार को लिबरलता दिखा के जनता की जनहित को देखते भावना को, एक आम आदमी गरीब को वो फोर्टीज में नहीं जा सकता, गांव ढाणे का आदमी, इसलिए हम तो यही सरकार से कह, कहना चाहते हैं कि इनके बीच में कहीं ना कहीं एक समझौते का प्रारूप और जो डॉक्टर का है उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए।
जी जी ठीक है, ठीक है, वो तभी होगा जब अजय चौधरी को पक, मतलब सामने लाया जाए और ये पता चले कि आखिर ऐसा क्यों रहा है।
पूरी कोर कमेटी की बात करें आप, एक इंडिविजुअल अजय चौधरी पे क्यों, पूरे इंडिविजुअल।
तो मनीष जी जरा ये बता दीजिए, मनीष जी ये बता दीजिए, क्या अजय चौधरी कल तक सामने आ जाएगा?
नहीं, मैं वही कह रहा हूँ कि अब इस बारे में तो जब तक ये रिजल्ट सामने नहीं आया नहीं कुछ कहा जा सकता है, लेकिन सरकार के जो प्रयास हैं उसमें कोई कमी नहीं रहे और दोनों एस्पेक्ट पर प्रयास किए हैं, लगातार किए हैं।
ठीक है सर, प्रयास ही है जिसके भरोसे जनता चल रही है।
ऐसे उनको राजनीतिक, किसी को ऐसे राजनीतिक लाभ मिलता भी नहीं है कि
जैसे भगवान पर विश्वास होता है, अब ऐसे ही इन प्रयास पर भी विश्वास कर लेना चाहिए। शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। गोदा जी आपका भी, रछोया जी आपका भी और बुधवाली जी आपका भी शुक्रिया। लेकिन कमाल देखिए, एक गाना याद आ रहा है कि अड़ जाए तो फिर ना माने कहना, जा नहीं बोल। शायद चिकित्सा विभाग और डॉक्टर्स के बीच यही चल रहा है। इसी गाने के बोल के साथ आपको छोड़कर चलते हैं। नमस्कार।